नमस्कार, मैं मनदीप कौर और आप देख रहे हैं Yamunanagar City News. जिला यमुनानगर में अगर आज हम अपराध की और नशे की बात करें तो ये चीज़ जो है हर दिन बातों को देखते हुए रामपुरा चौकी के साथ लगने वाला जितना भी एरिया है सब में जो है नए सदस्य बनाए जा रहे हैं। आगे के लिए जगदीप मौर्य जी रामपुरा चौकी से जो इंचार्ज हैं हमारे चैनल पर हमारे साथ जुड़े हैं, तो नशे को किस कदर से समाज से दूर करेंगे, इस एरिया से दूर करेंगे, क्योंकि आज़ाद नगर की अगर आज हम बात करें, खासकर आज़ाद नगर की, तो सबसे ज़्यादा जो नशा है इसी एरिया में बढ़ता जा रहा है। तो बच्चा, बच्चे से लेकर नौजवान की अगर हम बात करें तो हर कोई इसकी गिरफ्त में, इसकी पकड़ में है। तो सर की ओर से, इनकी कमेटी की ओर से, इनकी टीम की ओर से क्या प्रयास रहने वाला है, इन सभी बातों को लेकर इंचार्ज जगदीप मौर्य जी हमारे चैनल पर हमारे साथ वार्तालाप करने जा रहे हैं। तो चलिए कर लेते हैं क्या है इनके विचार। तो सबसे पहले तो सर हमारे Yamunanagar City News चैनल पर आपका स्वागत करते हैं हम।
Thank you ma'am.
तो सर नई कमेटी बनाने जा रहे हैं आप, तो थोड़ा सा हमारे दर्शकों को बताइए जो आपको देख रहे हैं, सुन रहे हैं, इससे क्या होगा?
ठीक है। इसमें हमारे एसपी साहब ने एक नशा मुक्ति अभियान चलाया हुआ है, जिसका नाम सही राह रखा हुआ है, जिसके तहत साहब की तरफ से भी हमें निर्देश दिए गए हैं भी किसी को ना तो स्मैक बेचने देनी है। जो व्यक्ति आदी हो चुके हैं उन सभी को पहले तो ब्रीफ करना है जाके परिवार में जाके उनके, उसके बाद जो नहीं छोड़ छोड़ना चाहते हैं उनको हॉस्पिटल में साहब हमारे एसपी साहब ने पुलिस लाइन में रखा हुआ है कैंप, उसमें जाके मतलब एडमिट करवाना है हमने। और उससे अलग जो हमारे कमेटी के सभी मेंबर जो नियुक्त किए गए हैं, ये सभी व्यक्ति हमारे साथ, मैं भी इनके साथ जाऊंगा, घर घर जाना है हम लोगों ने, उनके परिवार के मेंबरों से बातचीत करनी है जो आदी हो चुके हैं इसके, उनके सलाह मशवरा करके परिवार से उनका साथ देना है, हर तरीके से उनकी हेल्प करनी है। जो व्यक्ति नशा बेच रहे हैं पहले दिन उनको वार्निंग देनी है, उसके बाद जो वो नहीं हटते तो उनके खिलाफ सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी।
आपको लगता है कि लोग जागरूक होंगे आपकी इस मुहिम से? लगता है आपको?
इस इससे बिल्कुल हंड्रेड परसेंट जागरूक होंगे। कारण क्या, इससे जैसे हम घर घर जाएंगे, पुलिस का और पब्लिक का जो मत मतभेद है आपस में वो दूर होगा। हम उनके साथ जाएंगे, बातचीत करेंगे, जैसे पुलिस से हिचकिचाहट होती है, भाई पुलिस में जाएंगे पता नहीं बातचीत करें ना करें, मिसबिहेव करें, जैसे पब्लिक की धारणा है वो ख़त्म हो जाएगी। एक तो जैसे हम घर घर जाएंगे उनकी हिचकिचाहट दूर हो जाएगी हमसे। डायरेक्ट उनको कोई रात को प्रॉब्लम हुई, दिन में हुई, डायरेक्ट आके मेरे पर्सनल नंबर पे, सरकारी नंबर पे कॉल करेंगे या डायरेक्ट आके मिल भी सकते हैं।
तो सर आपके इस प्रयास से पहले, आपकी इस मुहिम से पहले बहुत सारी संस्थाएं भी नशे को दूर करने के लिए, अपराध को दूर करने के लिए सामने फ्रंट पर आई हैं, लेकिन जनता से, जिला यमुनानगर के जो जनता है, जो जिलावासी हैं, उनसे जो वादे किए हैं उन संस्थाओं ने, वो सब आज खोखले साबित हो रहे हैं। तो आपको मतलब माँ बाप तक जो है हिम्मत हार चुके हैं जिनके बच्चे नशा करते हैं। तो मतलब आप लोग जो ये प्रयास कर रहे हैं, आप लोग इतना विश्वास के साथ कैसे कह सक-, कह सकते हैं कि वो बच्चा जो है उस नशे की गिरफ्त में से बाहर आएगा? आप लोग कैसे कह सकते हैं ये बात?
आज तक पुलिस पहले तो घर तक गई नहीं होगी, ना उसके परिवार से मिली होगी कभी। जब मैं और मेरा ग्रुप है जो उसके परिवार से डायरेक्ट जाके मिलेगा तो उनका हौसला बढ़ेगा एक परिवार वालों का। और बच्चे से भी हम जब बातचीत करेंगे, उसको समझाएंगे तो उनका ज़रूर कुछ ना कुछ बेनिफिट मिलेगा इस बात में।
तो कहीं ना कहीं सर पुरुषों के साथ महिलाएं भी आज जो है इस अपराध का हिस्सा बनी हुई हैं, तो महिलाओं के लिए आपकी ओर से क्या कड़ी कार्रवाई की जाएगी या क्या प्रयास रहने वाला है?
उसमें हमारे ग्रुप में लेडीज़ मेंबर भी हैं कुछ, वो उनको समझाएंगे इस बारे में।
क्योंकि सर जो महिला की एक मान मर्यादा है, कोई उसके ऊपर सवाल नहीं उठाता, मतलब उंगली नहीं करता, तो महिलाओं को देखकर हर कोई जो है इस चीज़ को छिपाने का प्रयास करते हैं।
नहीं, मेरे ग्रुप की जो मेंबर होंगी लेडीज़, वो उस चीज़ को करेंगे हैंडल।
तो तो पूरे के पूरे अगर हम रामपुरा एरिया की बात करें तो हर जगह ये मुहिम आपकी चलाई जाएगी?
पूरे एरिया में रामपुरा में है।
तो टोटल सर कितने कितने कमेटी के सदस्य इस समय बन चुके हैं आपकी?
पर कुछ तो बन चुके हैं, पंद्रह बीस तो कुछ और ऐड होंगे इसमें अभी।
तो क्या लगता है सर, पूरे जिला यमुनानगर में अपराध बढ़ता जा रहा है, कहीं ना कहीं लोगों का कहना है कि ये मुहिम चलने से अपराध बल्कि कम नहीं हो रहा और तीन गुना ज़्यादा और बढ़ता दिखाई दे रहा है।
नहीं, अब देखना इसका रिजल्ट मिलेगा आप लोगों को।
जिला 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 यमुनानगर वासियों को कुछ मैसेज देना चाहेंगे, क्योंकि लोग इस मुहिम का हिस्सा नहीं बन रहे हैं, जागरूक नहीं हो रहे हैं, बल्कि उनको तो विश्वास भी नहीं हो रहा है इस मुहिम को लेकर।
आप आप हाँ जी, मैं तो यमुनानगर निवासियों को एक ही बात कहूँगा कि वो पुलिस को सहयोग करें, उनको कहीं भी अपराध होता दिखाई दे पुलिस को बताएं और कोऑपरेट करें पुलिस को।
सर एक और क्वेश्चन आपसे करना चाहेंगे, कुछ लोग ऐसे हैं जिनके आसपास नशा बेचा जा रहा है या कुछ लोग नशे का सेवन कर रहे हैं, लेकिन वो लोग डरते हैं आप तक मैसेज देने में कि उनका नाम सामने आएगा तो शायद किसी की उनके साथ मतलब खुंदक टाइप सी कुछ ऐसा हो जाता है, तो ऐसे लोगों के लिए आपकी ओर से क्या प्रयास किया जाएगा जो सामने नहीं आना चाहते बट इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाना चाहते हैं?
उसमें यह हम्म, जैसे हम घर घर जाएंगे, एक तो वो खुद उस टाइम बताएंगे, अन्यथा हमने अपने प्राइवेट नंबर डाले हुए हैं, देंगे उनको जैसे मिलेंगे उनसे, तो उस पर मैसेज करेंगे जिनका नाम छुपाया जाएगा भी इन्होंने किसने पुलिस को मैसेज किया है।
तो सर बहुत से लोग ऐसे भी हैं जिनका ये कहना है कि जो समैक बेच रहे हैं उनको टारगेट करना चाहिए, उनको पकड़ना चाहिए, लेकिन जो सेवन कर रहे हैं उनको टारगेट किया जा रहा है, क्योंकि असली जड़ तो बेचने वाले बैठे हैं।
नहीं सर, मैडम आप एक बताओ, जब कोई दुकान पे जाएगा सामान लेने वाला ही नहीं होगा तो उसमें कहाँ से बेचेंगे वो?
तो आप मानते हैं ना कि जड़ से तभी खत्म होगा जब बेचने वाला ही नहीं रहेगा,
नहीं मैम, जब पीने वाला नहीं रहेगा।
पीने वाला नहीं रहेगा, तो लोग तो यही कहना चाह रहे हैं ना कि बेचने वाले तो वैसे ही बैठे हैं।
हाँ तो हाँ जी, नहीं जो खाली बैठे रहेंगे फिर उससे, जब हमारे पीने वाले कोई नहीं होगा, खरीदारी कोई नहीं होगा, तो अपने आप बंद हो जाएगी ये।
तो हो सकता है कि लोकल एरिया से लोग उनके पास ना जाएं, बाहर से आ जाए, क्राइम तो वहीं का वहीं दिखाई देगा, रहेंगे ही नहीं।
नहीं, वो यहाँ पे रहेंगे नहीं। हाँ जब बिल्कुल बिल्कुल हंड्रेड परसेंट हम हिम्मत दिखा, करके दिखाएंगे मैम।
इतना विश्वास के साथ कैसे कह सकते हैं आप? चलिए देखिए,
हम्म।
सर एक ये भी बोला जाता है कि पुलिस वाले स्मैकियों को पकड़ के ले जाती है और फिर छोड़ देती है, फ़ायदा तो कुछ नहीं होता।
ये तो देखो मैं बताता हूँ आपको, कई बार इतना उनसे मटेरियल नहीं मिल पाता, जैसे एक दो पुड़िया वगैरह जो रखते हैं वो मिलती है, उसमें ऑफेंस नहीं बनता। तो हम उनको समझाते हैं, उसके पेरेंट्स को बुलाते हैं और उनको कहते हैं अभी आइंदा ये काम नहीं करना है।
और सर पीछे जैसे इन्फॉर्मेशन भी दी गई थी।
जैसे दो कुछ आदमी आ जाते हैं मोहल्लेवासी, वो उनकी सिफारिश लगाते हैं तो उनकी गारंटी पे ये भी आज के बाद ये काम नहीं करेगा।
जी। सर पीछे जैसे इन्फॉर्मेशन भी दी थी और उसके बाद जो इन्फॉर्मेशन है वो लीक हो गई थी और उनके ऊपर फिर हमले भी किए गए थे। आज़ाद नगर का मामला आया था जी पहले पीछे से।
सर ये नॉलेज में नहीं है मेरी, ये मेरे से पहले बात होगी इस बारे में तो।
तो उनकी सुरक्षा के लिए भी आप कुछ करोगे, कोई इन्फॉर्मेशन देता अगर उनको पता लग जाता है इन्फॉर्मेशन इसने ली।
बिल्कुल उनकी हर तरीके से हेल्प होगी।
सर, पकड़ने वाले समैकियों के लिए अगर कहीं से भी कोई सिफारिश आ जाए इन फ्यूचर तो उनके लिए क्या
सिफारिश तो बिल्कुल नहीं मान नो बिल्कुल नहीं मानी जाएगी।
मानी जाएगी या नहीं मानी जाएगी? पक्का कह सकते हैं सर?
नशे के बारे में तो बिल्कुल नहीं मानी जाएगी, बिल्कुल भी नहीं।
बिल्कुल भी नहीं। मतलब जिला पुलिस प्रशासन ने पूरा प्रयास कर लिया कि जड़ से ख़त्म करना है।
बिल बिल्कुल।
चलिए देखिए, जो शालू मैडम हैं ये भी इस मुहिम का लगातार हिस्सा बनी हुई हैं। आप देख सकते हैं हर जगह शालू मैडम भी देखने को मिलती हैं। इनके भी जो प्रयास है जनता को, जिला वासियों को लगातार देखने को मिल रहे हैं। तो एक बार जान लेते हैं, ये भी इस समय रामपुरा चौकी में बैठी हैं। तो मैम क्या कुछ कहना चाहेंगी आप?
अ, सबसे पहले तो मेरा सबको अ, नमस्कार। मैं आपके चैनल के माध्यम से यही कहना चाहूँगी, जो जगदीप सर जी ने कहा है वो 110% होकर के रहेगा। विद इन वन वीक हम आपको यहाँ से रिजल्ट्स देंगे, बाय हुक बाय क्रुक, चाहे हमें कुछ भी करना पड़े। आज हमने एक कमेटी गठित की है जिसमें हमने यहाँ के मौजूदा व्यक्तियों को बुलाया है, उनसे बातचीत की गई है और उस कमेटी के माध्यम से हम लोग घर घर जाएंगे, गली गली जाएंगे, पूरा सर्वे करेंगे, लोगों को समझाएंगे। सबसे पहले तो हमने आइडेंटिफाई करना है उन बच्चों को जो स्मैक पीते हैं। आइडेंटिफाई करने के बाद उनके ट्रीटमेंट की तरफ जाना है। अभी हमने स्मैक पकड़ने वालों की तरफ नहीं जाना। स्मैक जो बेचते हैं उनको हमने फर्स्ट वार्निंग देनी है, सेकंड भी वार्निंग देनी है। अगर वो सेकंड वार्निंग में नहीं सुधरते तो सर के द्वारा वहाँ पे स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाएगा। या तो वो मोहल्ला छोड़कर जाएंगे, या वो शहर छोड़कर जाएंगे, या वो स्मैक बेचना बंद कर देंगे। ये उनकी सरदर्दी है कि उनको क्या ऑप्शन बेस्ट लगती है।
तो मैम आप अकेली महिला हैं जो सामने फ्रंट पर आ रही हैं, आपको नहीं लगता कि आप जैसी और भी महिलाओं को इस मुहिम का हिस्सा बनना चाहिए?
आ, मैं आई हूँ तो मेरे साथ बहुत सारी महिलाएं आएंगी, क्योंकि
मैम आएंगी, लेकिन बहुत सारे आ, मतलब आप लोग मुहिम चला चुकी हैं, बहुत सारे कार्यक्रम कर चुकी हैं, अभी तक के लिए तो कोई सामने फ्रंट पर नहीं दिखाई दे रहा।
आएंगी, लेकिन थोड़ा सा उनमें एक डर और भय बना हुआ है, क्योंकि लेडीज़ के लिए आगे आना बहुत टफ है। उनका मानना ये है कि अगर हम मार्केट में निकलें, पीछे हमारे बच्चे अकेले होते हैं, हमारे बच्चों को ट्यूशन जाना पड़ता है, तो कोई उनके बच्चों को नुकसान ना पहुंचा दे। हमें उनके दिमाग से इस बात को, इस भय को ख़त्म करना पड़ेगा। इस मुहिम को चला करके हमने बेचने वालों के मन में इतना भय पैदा कर देना है कि वो सोचें इस काम को करते हुए दस बारी कि अगर हम इस स्टेप को उठाते हैं तो हमारे साथ क्या होगा।
पुरुषों के मुकाबले अगर आज हम आपकी बात करें महिलाओं की, तो बहुत सारी महिलाएं जो है सामने आ रही हैं अपराध को ख़त्म करने के लिए, मतलब अपना पूरा सहयोग दे रही हैं। तो कैसा लगता है मैम आज पुरुषों के साथ आपका भी नाम लिया जाता है?
मुझे बहुत अच्छा लगता है जब पंद्रह बीस लोगों में मैं बैठी होती हूँ और मेरा नाम बुलाया जाता है तो बहुत फ़ख्र महसूस होता है कि मतलब कि मुझे मेरे परिवार की तरफ से एक इतनी छूट मिली हुई है, एक इतना विश्वास मिला हुआ है कि मैं आप सबके बीच में आकर के अपनी बात को रख सकती हूँ।
तो देखिए, रामपुरा चौकी से आपको हम लाइव तस्वीरें इस समय दिखा रहे हैं। जो जो दर्शक हमारे साथ लाइव जुड़े हैं, खबर को शेयर जरूर करें, क्योंकि जिला यमुनानगर में आज अगर हम अपराध की बात करें, नशे की बात करें, तो ये जो है घटनाएं थमने का नाम नहीं ले रही हैं, क्योंकि हर दिन जो है ये अपराध बढ़ता ही जा रहा है। और आज शायद इन्हीं आपराधिक गतिविधियों का समाज से दूर करने के लिए एसपी सर के साथ साथ जितने जिला पुलिस प्रशासन की पूरी टीम है, इन लोगों के प्रयास जारी हैं, मुहिम चलाई जा रही है सही राह। क्योंकि आज अगर एक छोटे से बच्चे से लेकर एक नौजवान की अगर हम बात करें, महिलाओं की बात करें, तो हर कोई इसकी दलदल में है, इसकी चपेट में है। तो इन सबको एक उज्जवल भविष्य देने के लिए, एक सुनहरा भविष्य देने के लिए, क्योंकि आप जानते ही हैं कि जो हमारे देश के युवा हैं वो हमारे देश का भविष्य है, कल है, तो उन सबके उज्जवल भविष्य को देखते हुए लगातार जिला पुलिस प्रशासन के ये जो प्रयास हैं जारी हैं। माँ बाप हिम्मत हार चुके हैं, लेकिन कहीं ना कहीं इन लोगों की कोशिशें जारी हैं। तो आप लोगों को जागरूक होना होगा। जिला पुलिस प्रशासन प्रशासन हर समय आप लोगों के पीछे नहीं रहेगा, आप लोगों को जागरूक होना होगा, क्योंकि जीवन बहुत अनमोल है। आपसे बार बार कहा जाता है, ऐसा जीवन बार बार नहीं मिलता। तो जो जो दर्शक हमारे साथ लाइव जुड़े हैं, खबर को शेयर जरूर करें, आपका शेयर बहुत कीमती है और ये मैसेज हर किसी तक पहुंचना बहुत जरूरी है, तभी समाज से इस नशे को जड़ से खत्म किया जा सकता है। वीडियो जर्नलिस्ट मनप्रीत के साथ यमुनानगर से मनदीप कौर की रिपोर्ट।